प्रेस्टीज की नई cast iron सीरीज के बारे में। और आज हम आपके सामने लाइव अनबॉक्सिंग करेंगे प्रेस्टीज की cast iron सीरीज के फ्राई पैन की, रोटी तवे की, ग्रिल पैन की। तो जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए इस लाइव सेशन में, जिससे हम आपके सामने कंप्लीट डिटेल अनबॉक्सिंग कर सकें और साथ ही साथ इन सब यूटेंसिल्स के बारे में डिटेल में बता सकें। तो जल्द से जल्द हमारे साथ जुड़ जाइए इस लाइव सेशन में। और जैसे ही आप सारे लोग इस लाइव सेशन में जुड़ जाते हैं, प्लीज़ यस लिख के भेज दीजिएगा, जिससे हमें पता लगता रहे कि आपके पास आवाज़ आ रही है। और जल्दी से इस लाइव सेशन में जुड़ जाइए, फिर इस इंटरेस्टिंग सेशन को स्टार्ट करते हैं। प्रेस्टीज की नई cast iron सीरीज है जिसके बारे में आज हम बात करेंगे आपसे। काफी लोग इंतजार कर रहे थे इस लाइव सेशन का भी और साथ ही साथ प्रेस्टीज की अगर आपको मेरी आवाज़ साफ आ रही है तो प्लीज़ यस लिख के भेज दीजिए, फिर इस लाइव सेशन को शुरू करते हैं। और अगर अभी तक आप cast iron या किसी के से भी रिलेटेड क्वेश्चंस के बारे में जानना चाहते हैं तो आज हमसे इसी लाइव सेशन में पूछ भी सकते हैं। तो जल्दी से जल्द और लोग को भी जोड़ दीजिए किसी भी ग्रुप में, या उसमें अगर आपको शेयर करना है लिंक तो नीचे से शेयर कर दीजिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़ सकें और इंडिया के एक बेहतरीन cookware के बारे में आज इस सेशन में जान सकें। अगर आपको आवाज़ आ रही है तो हाई लिख के ज़रूर भेज दीजिएगा। और आज बहुत सारे प्रेस्टीज के प्रोडक्ट्स हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं फर्स्ट टाइम। और मैं आपको बता दूं, ये लाइव सेशन में बहुत ही इंटरेस्टिंग इसलिए भी होने वाला है क्योंकि यहाँ पे हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं प्रेस्टीज के cast iron सीरीज का, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। तो जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए और कोई भी क्वेश्चन या क्वेरीज हो वो पूछ लीजिएगा, क्योंकि बहुत जल्द जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाएंगे तो हम इसकी अनबॉक्सिंग भी स्टार्ट करेंगे। और आज जो हमारे पास यूटेंसिल्स हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग यूटेंसिल्स हैं। आज हमारे पास है प्रेस्टीज का स्किलेट कह सकते हैं, फ्राई पैन कह सकते हैं, जो कि आता है cast iron में। नॉनस्टिक का ज़माना जा चुका है मुझे लगता है, क्योंकि अब प्रेस्टीज या हॉकिंग जैसी कंपनियों ने cast iron निकाल दिया है, जो कि बहुत बड़ा एक कॉम्पिटेट एक कह सकते हैं कंपटीशन हो जाएगा बाकी ब्रांड्स के लिए। तो प्रेस्टीज की ट्रेडिशनल कह सकते हैं कुकिंग जो आ, करने के लिए यहाँ पे प्रेस्टीज ने 200 mm का, मतलब लगभग 20 सेंटीमीटर का है, तो इसकी भी आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे, इसके बारे में डिटेल बताएंगे। और साथ ही साथ इसी के साथ काफ़ी लोगों को डिमांड रहती है ग्रिल पैन की। ग्रिल पैन का मतलब ये समझ लीजिए कि अभी तक हमने नॉर्मली ग्रिल पैन जितने भी देखे थे वो थे स्क्वायर साइज के, बट यहाँ पे आपको ग्रिल पैन मिल रहा है राउंडेड में, जिसमें ये फ्राई पैन का भी काम करेगा और ग्रिल पैन का भी काम करेगा। और उसी के साथ साथ एक रोटी तवा वहाँ पे आपको देख रहा होगा, पराठा या रोटी तवा, उसके बारे में भी आज हम यहीं पे डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाइए और अगर आपको आवाज़ साफ आ रही हो तो यस लिख के भेज दीजिए जल्दी से जल्दी। और फिर जो प्रोडक्ट आप कहिए उसको पहले मैं अनबॉक्स करूंगा। हालांकि कढ़ाई हम अनबॉक्स कर चुके हैं, तो यहाँ पे पहले अगर आपको कढ़ाई देखनी है तो कढ़ाई लिख के दे दीजिएगा, पहले अगर आपको फ्राई पैन देखना है तो फ्राई पैन लिख के दे दीजिएगा।
और यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है जो आपको यहाँ पे सामने नहीं दिख रहा है, तो जल्दी से जल्दी रिप्लाई कर दीजिए जिससे वो प्रोडक्ट भी मैं आपको दिखा पाऊँ। अगर आपको आवाज़ साफ आ रही है तो येस लिख के दे दीजिए, फिर हम आगे सेशन को स्टार्ट करते हैं। हालांकि यहाँ पे जो दूसरा प्रोडक्ट है वो ये है, काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं यूज़ होने वाला प्रोडक्ट है, ये है cast iron का डोसा तवा। काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते थे कि कौन सा आ, लिया जाए और कैसा, तो आज इसकी भी अनबॉक्सिंग करेंगे और आज सारी चीज़ें प्रेस्टीज के cast iron सीरीज़ की लगभग सारी चीज़ें आज आपको इसी सेशन में हम बताने वाले हैं। Okay okay thank you. तो चलिए सबसे पहले हम कढ़ाई के बारे में डिस्कस करते हैं। हालांकि कढ़ाई जो है वो इससे पहले भी हम अनबॉक्सिंग कर चुके हैं आज से दो से तीन महीने पहले, और अभी रिसेंट में भी आपको न्यू अनबॉक्सिंग वीडियो भी इसकी मिल जाएगी। हालांकि आज इस लाइव सेशन में जो लोग ज्वाइन कर रहे हैं वो लोग फर्स्ट हैं जो इस कढ़ाई का एक बार फिर से नई कढ़ाई का एक लुक देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले कढ़ाई की बात कर लेते हैं। कढ़ाई की अनबॉक्सिंग मैंने पहले ही कर ली थी, जिससे एक प्रोडक्ट आपको सबसे पहले जल्दी से दिखा सकूं। तो ये जो कढ़ाई आपको मिलती है, ये सबसे पहले बुराइयों की बात से शुरू कर लेते हैं कि यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले इसमें आपको ढक्कन नहीं मिलता है। तो ये है कि अगर 260 mm का लिड आपके घर पे अवेलेबल है तो आपको इश्यूज नहीं रहेंगे, आप इसमें ईजिली लिड लगा सकते हैं। बट अगर मैं आपसे बात करता हूँ 260 की, तो यहाँ पे 26 सेंटीमीटर की जो कढ़ाई का डायामीटर मिल रहा है, ये लगभग बाकी कंपनियों में बहुत बड़े साइजेस में आता है। तो ये उन लोगों के लिए जैसे कि लोहे की कढ़ाई में अगर आप साग बनाना चाहते हैं या पत्ते की सब्जी बनाना चाहते हैं, हरी सब्जियाँ बनाना चाहते हैं, तो उसमें स्पेस थोड़ी सी ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी स्पेस मिल जाएगी, काफ़ी ओपन कढ़ाई मिलेगी और काफ़ी ओपन के साथ साथ यहाँ पे देखिएगा एक कर्व्ड, यहाँ पे ये देखिए, अगर मैं इसको आपको ये थोड़ा लाइट को फॉलो करिएगा तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे जो कर्वेचर मिल रहा है ना, ये आपको कुकिंग में काफ़ी हेल्प करेगा, लेस ऑयल कुकिंग होने वाली है। और इसी के साथ साथ ये वाला जो आपको प्रोडक्ट है ये मिलेगा प्री सीजन। तो यहाँ पे कुछ फीचर्स की स्टार्टिंग में मैं बात कर लूँ अगर प्रेस्टीज की cast iron कढ़ाई की है तो दो तीन अच्छी बातें भी यहाँ पे बता देता हूँ कि अगर अभी रिसेंट में अगर इस कढ़ाई को आप देखा जाए तो यहाँ पे इसकी नई एमआरपी हो गई है ट्वेंटी फाइव थर्टी की, मतलब लगभग ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की ये कढ़ाई है। और इस समय आपको ये लाइफ टाइम वारंटी के साथ आती है, गैस induction कंपैटिबल रहती है। एक बहुत अच्छी चीज़ दी है, अभी रिसेंट में मैंने देखा है काफ़ी सारी cast iron की कढ़ाई है जो कि induction कंपैटिबल नहीं होती है, बट यहाँ पे काफ़ी एक यूनिक चीज़ और देखने को देखिए यहाँ पे मिलेगी। प्रेस्टीज ने cast iron cookware लिख के भी दिया है और इसमें इनका बैच नंबर भी लिखा हुआ है कि कौन से बैच नंबर की ये बनी हुई है। और इसी के साथ साथ ये cast iron का induction बॉटम है जिस जो कि ईजिली induction पे भी चल जाएगा। और एक चीज़ cast iron मुझे काफ़ी अच्छी लगती है, ये बहुत ज़्यादा cookware जितने भी ये वाले होते हैं वो बहुत सारे कुक टॉप्स में, हर तरीके के कुक टॉप्स में चल जाता है। आप आउटडोर कुकिंग करते हैं तो उसमें भी ये यूटेंसिल आपके काम आ जाते हैं, इंडोर कुकिंग में भी काम आ जाते हैं। साथ ही साथ ओटीजी में पिज़्ज़ा बेकिंग के लिए भी इसका तवे काम आ जाते हैं। तो ये एक ऐसा यूटेंसिल है जो मुझे लगता है कि कभी नुकसान नहीं करेगा।
कि इस समय की रिक्वायरमेंट ये है। अगर कोई क्वेश्चंस होते हैं तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। इसके साइज़, डिज़ाइन, शेप या कोई भी चीज़ इस कढ़ाई में अगर आपको देखनी हो तो मैं हर एक चीज़ के लिए आज अवेलेबल हूँ। तो अगर आप देखना चाहते हैं प्रेस्टीज की cast iron kadhai के बारे में कोई भी डाउट या कोई क्वेश्चंस होते हैं या प्रेस्टीज की कढ़ाई में कुछ भी अगर आप देखना चाह रहे हो तो आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। तो जल्दी से जल्दी कर दीजिए अगर आपकी कोई भी रिक्वायरमेंट ऐसी होती है तो। उसके बाद इसकी और भी डिटेल्स मैं आपको बता दूंगा। हालांकि यहाँ पे प्रेस्टीज ने कुछ चीज़ें मेंशन करके दी हैं कि ये सबसे पहला पॉइंट उन्होंने दिया है रिटेन्स फ्लेवर्स। ऑब्वियसली बात है कि अगर cast iron या किसी भी आयरन की कढ़ाई में आप खाना बनाते हैं तो उसका एक अलग ही आ, कह सकते हैं टेस्ट एक बहुत अलग सा होता है, एक फ्लेवर बहुत अलग सा होता है। वो आयरन की वजह से होता है क्योंकि इसमें आयरन थोड़ा सा घुलनशील होता है, जैसे हिंदी में कहते हैं घुलनशील, और जैसे कि बता सकते हैं कि इसमें थोड़ा सा मिक्स होता है जो भी आप इसमें कुकिंग करते हैं। और साथ ही साथ इसमें कुछ ऐसी रेसिपीज़ ज़रूर बनानी चाहिए जो कि थोड़ी देर से बनती हैं, जिसमें इसमें ज़्यादा देर तक कुकिंग होती रहती है तो जिसमें आयरन मिलता रहता है। हालांकि इसमें दूध भी उबाल सकते हैं, मिल्क बॉईल भी कर सकते हैं। मैंने काफ़ी कहीं पे पढ़ा है कि यहाँ पे मिल्क बॉईल करने से भी काफ़ी बेनिफिट्स मिलते हैं, तो इसमें मिल्क भी आप बॉईल ईजिली कर सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, cast iron अगर अच्छे से सीजन्ड है, काफ़ी लोग देखते हैं कि जो सीजनिंग होती है cast iron की, जितनी भी सीजनिंग का नाम लोगों को बड़ा भारी लगता है कि यार सीजनिंग में बड़ा इश्यूज आता है। हालांकि सीजनिंग बहुत बड़ा और बहुत ज़्यादा ऐसा चीज़ नहीं है जो कि आप लोगों से नहीं होगी। सीजनिंग का सीधा सीधा मतलब होता है इसके ऊपर एक ऑयल की कोटिंग अप्लाई करके रखना, जिसकी वजह से इसमें रस्टिंग ना हो। तो बस सीजनिंग वही चीज़ होती है, बाकी कोई ऐसा कोई ऐसा काम नहीं है जो कि सिर्फ चेस्ट कर सकते हैं, घर पर नहीं कर सकते। तो सीजनिंग का सिर्फ एक यही सीधा सीधा मतलब होता है। तो चलिए मिला जुला के यहाँ पे कुछ लोग ये चीज़ पूछ भी रहे थे कि यहाँ पे हैंडल जरा देख के दिखा दें। देखिए इसके हैंडल जो होते हैं वो स्टेकूल नहीं होते हैं। यहाँ पे देखिए प्रेस्टीज लिखा हुआ आपको मिलेगा, जिसकी वजह से श्योर हो जाएगी कि प्रेस्टीज की ओरिजिनल कढ़ाई है। नीचे की तरफ से अगर हैंडल की बात करते हैं तो यहाँ भी आपको काफ़ी अच्छी डाई देखने को मिलती है जो कि ईजिली आप ग्रिप कर सकते हैं। बट जब भी कढ़ाई गर्म होगी तो ये हैंडल बिल्कुल गर्म हो जाते हैं, जिसकी वजह से आप किसी कपड़े के ज़रिए या किसी भी कुशन के ज़रिए ही इसको पकड़ सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है मेड इन इंडिया, आपके सामने ये रहा, और यहाँ पे भी हैंडल नीचे से ये रहता है। और अगर इसके मैं साइड की बात करता हूँ तो यहाँ पे काफ़ी स्मूथ फिनिशिंग देखने को मिल जाती है। कैपेसिटी क्या दी हुई है, हाँ बहुत ज़रूरी चीज़ है इसकी, आखिर कैपेसिटी कितनी है। कैपेसिटी मैं अंदाजे में बता सकता हूँ क्योंकि मैंने पूरी जगह देख रखा तो इन्होंने कहीं पे भी मेरे को मेंशन करके नहीं दिया है कि ये कितने लीटर की है। बट जो अगर मैं अंदाज़ा बताऊं तो 260 mm का मतलब हो गया कि ये कढ़ाई लगभग 3 लीटर के आसपास में है, मतलब 2.5 से 3 लीटर कैपेसिटी के आसपास की इसकी एक कह सकते हैं कि कैपेसिटी है जो कि कुकिंग कर सकते हैं। तो 4 से 5 लोगों तक की फैमिली के लिए मुझे काफ़ी अच्छा साइज़ लगता है। और साथ ही साथ अगर प्राइसिंग देखी जाए तो कल वीडियो लॉन्च होने वाली है इसकी, जिसमें मैंने बहुत सारी आपको इसकी प्राइसिंग से रिलेटेड बातें बता रखी हैं और उसमें ज़रूर देखिएगा क्योंकि वो वाले में आपको काफ़ी सारी क्लियर काफ़ी सारी चीज़ें इसमें क्लियर हो जाएंगी। तो मिला जुला के देखा जाए तो ये कढ़ाई मुझे अच्छी लगी। और इसी के साथ साथ मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे इसमें साइज़ अलग-अलग नहीं दिए हुए हैं। जैसे कि अगर इसमें कंपनी थोड़े से हमें वैरायटी दे देती कि साइजेस अलग-अलग दे देती तो थोड़ा सा बेनिफिट हो जाता। तो अगर आपको कोई भी चीज़ इसमें जाननी हो तो प्लीज़ हमें नीचे कमेंट कर दीजिएगा, तो इसमें और भी कोई डिटेल जाननी हो तो आप कर सकते हैं। अगर वारंटी के बारे में अगर आप जानना चाह रहे हैं तो वारंटी मैं यहाँ पे बता दूं, सबसे पहले कुकवेयर्स के बारे में बताता हूँ। इसमें यहाँ पे टू 200 mm का आपको फ्राई पैन मिलता है जो कि आपके सामने ये है। अभी इसको भी मैं अनबॉक्स ज़रूर करूँगा। और इसके अलावा इसमें थोड़ा सा बड़ा आता है फ्राई पैन जो कि यहाँ पे 250 mm का है, बट इसकी जगह मैं आपको ये अनबॉक्स करके दिखाऊंगा क्योंकि इसमें साइज़ का अंदाज़ा तो ये वाले फ्राई पैन का लग जाएगा, उसी के साथ साथ ग्रिल पैन का भी आपको आइडिया लग जाएगा। रोटी तवा यहाँ पे कॉन्केव तवा यहाँ पे दिया हुआ है, उसकी भी अनबॉक्सिंग करेंगे। और यहाँ पे दिया हुआ है डोसा तवा जिसको मैं अभी आपको दिखा चुका हूँ, तो इसको तो हम लोग लास्ट में अनबॉक्स करेंगे। तो ये सारी रेंज आज मेरे पास अवेलेबल है एक तरीके से कही जाए तो। तो हर एक चीज़ अगर प्रेस्टीज की cast iron की देखना चाहते हैं तो आज ही इस लाइव सेशन में जुड़ जाइए तो आपका बहुत फ़ायदा रहेगा। उसी के साथ साथ इसकी अगर वारंटी की बात करते हैं तो यहाँ पे कंपनी लाइफ टाइम वारंटी देती है। हालांकि लाइफ टाइम बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ हो गई है कि बहुत मिक्सड अप करके उन्होंने दिया है, क्योंकि लाइफ या तो ये फाइव ईयर वारंटी देते हैं या तो सिक्स ईयर सेवन ईयर देते हैं। हालांकि कंपनी ये चीज़ लिख देती है तो उसमें इसका मतलब है कि इसका कोई डिफाइंड पीरियड उन्होंने नहीं बता रखा है कि कितना है। बट यह है कि अगर कोई भी मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होता है तो हालांकि कंपनी आंसरेबल है, क्योंकि all India toll free number इसमें अवेलेबल होते हैं, तो वहाँ पर और सर्विस सेंटर्स भी रहते हैं जहाँ पे आप जाके ये चीज़ क्लेम कर सकते हैं। तो मिला जुला के इसमें सेटिस्फैक्ट्री सर्विस आपको मिलेगी, बस थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है क्योंकि सर्विस सेंटर तक जाना, वहाँ तक आना थोड़ा सा इशूज रह सकते हैं, बट हालांकि आप आंसरेबल रहेगा ऑल इंडिया के लिए। तो अगर आप इंडिया के अंदर इसको परचेज करना चाहते हैं तो उसका भी आपको बहुत जल्द मैं बता दूंगा कि कैसे परचेज करना है एक सही प्राइसिंग में। और पुरानी प्राइसिंग इसकी थी two hundred two thousand two hundred के आसपास की थी, बिलो टू थाउजेंड के आसपास मिल रही थी। हालांकि वो वीडियो में ही आपको अपडेट हो जाएगा अभी रिसेंट में जब इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँगा, बट वो भी बहुत जल्दी हो सकेगा कि कल ही इसको सुबह मॉर्निंग में अपलोड हम कर देंगे। तो उसी के साथ साथ मिला जुला के मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। अब बात कर लेते हैं, थोड़े बहुत कमेंट्स आ गए उसको ज़रा सा पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं बताता हूँ। कढ़ाई में चलाने के लिए कोई भी सर्विंग स्पून या ये जो आप यूज़ करते हैं कौन सा स्पून होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने मुझे बताई है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, थैंक यू सो मच. देखिए, अगर आप cast iron यूज़ कर रहे हैं तो जनरली आप कोई भी स्पैचुला चला सकते हैं। ये नॉन स्टिक नहीं है कि इसमें आप सिर्फ वुडन स्पैचुला ही चलाइए, बट अगर आपके पास आ, कोई भी वुडन स्पैचुला है, एक कलेक्शन है वुडन स्पैचुला का, हालांकि मैं इसमें रिकमेंड भी करूंगा कि अभी रिसेंट में आप इंडस वैली की वेबसाइट में जाते हैं तो Lucknow Locals के नाम पर आपको फिफ्टीन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, जहां पे वुडन स्पैचुलास के काफ़ी उसमें नीम वुड का मिल जाएगा, मैंगो वुड, बहुत सारी अच्छी वुड वुड के स्पैचुलाज मिल जाएंगे जो कि अच्छी प्रॉमिसिंग क्वालिटी में है। तो वहाँ पे अगर आप चाहेंगे तो Lucknow Locals का 15% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, वहाँ से आप वुडन स्पैचुला ले सकते हैं। अदरवाइज अगर नहीं लेना चाह रहे हैं, आपके पास स्टेनलेस स्टील का स्पैचुला है तो इसमें आप बहुत ईजिली यूज़ कर सकते हैं, कोई भी एज सच प्रिकॉशन लेने की इसमें ज़रूरत नहीं होती। ये ऐसे यूटेंसिल होते हैं जिसमें किसी भी प्रकार की कोटिंग नहीं होती, अनहेल्दी कोटिंग कोई नहीं होती। सिर्फ आप ये समझ के चलिए कि इसमें आपको जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हैं उसको ज़रा सा लगा के रखना है, जिसकी वजह से इसकी कोटिंग जो ऊपर ऑयल की कोटिंग की वजह से इसमें रस्टिंग नहीं होती है। इन केस भी कभी ओवर द टाइम अगर इसमें रस्टिंग हो भी जाए तो भी इसको ईजिली वॉश करिए, खूब रगड़ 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 के इसको वॉश कर लीजिएगा। उसके बाद इसको ड्राई कर लीजिएगा गैस स्टोव में, और जैसे ही वो ड्राई हो जाती है, हीट हो जाती है, तो उसमें ऑयल अप्लाई करके पूरे सरफेस में लगा लीजिएगा। दो तीन बार ये प्रोसेस रेगुलरली करिएगा, फिर ये आपकी कढ़ाई बहुत अच्छी तरीके से pre-seasoned हो जाएगी, as a natural non stick का काम करेगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और इसमें कोई भी स्पैचुला आप इजीली चला सकते हैं, कोई इशू नहीं है, बिंदास यूज़ करिए। एक आ, किसी और लैंग्वेज में है, बट माफ़ी चाहता हूँ उस चीज़ के लिए, बट अगर आप इंग्लिश में लिखना चाहें या हिंदी में लिखना चाहें तो प्लीज़ कम आ, दे दीजिएगा, जिसकी वजह से मैं आपका क्वेश्चन का रिप्लाई कर सकता हूँ। वैसे थैंक यू सो मच आपने कमेंट किया है इसमें। चलिए आगे अब दूसरा प्रोडक्ट हम आप लोग के लिए अनबॉक्स करने वाले हैं। तो जितने भी लोग यहाँ पे लाइव देख रहे हैं वो मेरे को प्लीज़ बता दीजिए कि आखिर कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जो आप चाहते हैं कि अनबॉक्स करें सबसे पहले। तो यहाँ पे एक सबसे पहले ये है कि फ्राई पैन दिया है 200 mm का, ग्रिल पैन दिया हुआ है 250 mm का, और उसके बाद दिया हुआ है रोटी तवा। अब इनमें से कौन से ऐसा प्रोडक्ट है जो आप चाहते हैं कि हम आपके सामने अनबॉक्स करें? जल्दी से बताइए कि कौन सी अनबॉक्सिंग अभी आप सबसे पहले चाहते हैं कि हम आप लोग के लिए करें। नीचे जल्दी कमेंट करिए, फिर मैं आपको बताता हूं कि कौन सी अनबॉक्सिंग एक एक करके करनी है। आप चाहते हैं रोटी तवा अनबॉक्स करें, ग्रिल पैन अनबॉक्स करें, या यहाँ पे फ्राई पैन अनबॉक्स करें। हालांकि बहुत अट्रैक्टिव हैं तीनों ही चीजें, तो तीनों चीजें काम की हैं। तो कौन सा तवा हम अनबॉक्स कर सकते हैं आप ये बताइएगा। मैं जल्दी जल्दी कमेंट करिए जिससे टाइम भी ना वेस्ट हो और ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ सकें। चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं फिर फ्राई पैन से। अच्छा रोटी तवा, ठीक है, चलिए रोटी तवा से हम लोग कर लेते हैं पहले अनबॉक्सिंग। मैं तो फ्राई पैन से करने जा रहा था, बट कमेंट आ रहा है कि रोटी तवा से करें, तो चलिए रोटी तवा से करते हैं। रोटी तवा एक बहुत ही ज्यादा क्वेश्चनेबल प्रोडक्ट है, मतलब क्वेश्चनेबल इसलिए है क्योंकि मैं अभी आपको ये रोटी तवा पहले अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। हालांकि ये आ, अभी जल्दी से इसको अनबॉक्स पहले कर लेते हैं।
रोटी तवा में सबसे पहले हम बात करेंगे साइज़ की। देखिए रोटी तवा के साइज़ जो है 250 mm है, मतलब 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर का है, मीडियम साइज़ तवा है। अगर आप हॉकिंस या प्रेस्टीज से इसको कंपेयर करने करते हैं तो ये इसके लगभग मीडियम साइज़ तवे की रेंज में आता है। ये मिलेगा आपको cast iron का। cast iron में ऑब्वियसली मटेरियल आप जानते हैं, एक लोहे का तवा है, ख़राब नहीं होना है और लाइफ टाइम वारंटी के साथ ये आता है। induction gas दोनों का कंपैटिबल है, ये आप चाहें तो induction में भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए उसके अलावा और भी चीज़ें मैं इसमें अभी आगे डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले आपके सामने इसको अनबॉक्स कर ही लेते हैं। हालांकि ये लाइव अनबॉक्सिंग है पूरी तरीके से, तो इसको अगर आप चाहें तो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिएगा कि ओरिजिनल पैकिंग भी कैसी रहती है। हालांकि मैं आपसे बात करूंगा कि मैंने बहुत सारे cast iron के प्रोडक्ट अनबॉक्स करे हैं, बट बॉक्स पैकेजिंग जो है इसकी थोड़ी सी बेहतर हो सकती थी, क्योंकि ये प्रोडक्ट्स थोड़े से हैवी होते हैं, तो बॉक्स पैकेजिंग कंपनी को थोड़ी सी और बेहतर बनानी चाहिए। तो अब ये तवा थोड़ा सा अनबॉक्स करते हैं, फिर इसके बाद ये डिब्बा ला के इसकी प्राइसिंग और भी डिटेल्स मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले इसकी क्वालिटी हम लोग देख लेते हैं। तो अगर आप एक अच्छे तवे को लेना चाह रहे हैं तो ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, बट इसके प्रोज एंड कॉन्स भी मैं बहुत अच्छी तरीके से और क्लियरली आज लाइव सेशन में बताऊँगा। अदरवाइज आपको इसकी अनबॉक्सिंग, अनदर अनबॉक्सिंग वीडियोस में तो सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, बट आज जो लाइव डिटेल्स हैं वो आप पूछ भी सकते हैं और जान भी सकते हैं। तो हालांकि ये जो रोटी तवा है, मैं तो कह सकता हूँ कि काफ़ी लाजवाब फिनिशिंग है। अगर इसको आप क्लियरली देखना चाहें तो ये आपको पहले रोटी तवा तो दिख रहा होगा, बट यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट टेक्सचर का है। मतलब अगर इसको ध्यान से आप देखिए तो मैं मैं चाह रहा हूँ कि आप बहुत अच्छी तरीके से ये देखिएगा। ये रोटी तवा में आपको ऊपर का जो सरफेस दिखेगा वो थोड़ा सा रफ जैसा दिखेगा, बट काफ़ी ज़्यादा रफ के साथ साथ मुझे एक बहुत ही प्लेन फिनिशिंग देखने को मिल रही है, जो नेचुरल फिनिशिंग है। उसी के साथ साथ डायमीटर 250 mm का है, 250 mm का है, और उसी के साथ साथ ये induction बॉटम भी है। यहाँ पे नीचे प्रेस्टीज की मार्किंग मिल जाती है cast iron cookware की, और यहाँ पे प्रेस्टीज देता है मेड इन इंडिया, और यहाँ पे बैच नंबर शायद उन्होंने अपना दे रखा है, जिसकी वजह से ये पहचाना जाएगा कि कौन से बैच का है। उसके बाद मैंने देखा है कि काफ़ी सारे रोटी तवा अभी तक देखें तो उसमें हैंडल इतना मोटा हैंडल नहीं मिलता है, बट इसमें हैंडल भी आपको मोटा मिल रहा है। तो सबसे अच्छी चीज़ है इसके फ़ायदे की बात और नुकसान की बात दोनों साथ में करते हैं। फ़ायदा इसमें यह रहेगा कि ये बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल है, लाइफ टाइम वारंटी के साथ है और ये कभी ख़राब नहीं होगा। ये मतलब एक ऐसा तवा है कि आज आपने ले लिया तो 20 साल बाद भी ये इसी तरीके से चलेगा। और ये इनमें से ये सब चीज़ें जो मार्किंग वार्किंग है ना, ये कभी मिटनी ही नहीं है, क्योंकि cast iron ऐसा होता है कि ये सालों चलता है, जनरेशन टू जनरेशन भी आप पास ऑन करते रहेंगे ना, ये ख़राब होके नहीं देगा। सिर्फ करना क्या है, इसमें एक अच्छे से सीजनिंग करके रखनी है और ड्राई करके ड्राई प्लेस में रखा जाता है। हैंडल में भी प्रेस्टीज की मार्किंग आपको मिल जाती है। हैंडल काफ़ी राउंडेड शेप में है, बट यहाँ पे ड्रॉबैक क्या आता है मैं आपको बताता हूँ। काफ़ी लोग इसको यूज़ नहीं करते होंगे, यूज़ कर भी रहे होंगे, तो जो इसमें जो प्रॉब्लम आती है बहुत ज़्यादा जेन्युइन है और बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है, जिसकी वजह से ये तवा आ, हो सकता है कि काफ़ी अच्छा भी चले और फ्लॉप भी हो सकता है। उसका रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये जो हैंडल दिया हुआ है ना, रोटी बनाते टाइम पे ये हैंडल गर्म हो जाता है।
आप लोग ध्यान से सुन रहे होंगे कि रोटी बनाते टाइम पे ये हैंडल गर्म हो जाता है, तो काफ़ी कंपनीज इसमें एक सिलिकॉन ग्रिप भी लगा के देती हैं। तो अगर आप चाहते हैं इस तवे को लेना तो आपको इसका भी कोई इंतज़ाम करना पड़ेगा, किसी क्लॉथ से, किसी टॉवल से आपको या तो अलग से इसका हैंडल बनवाना पड़ेगा, या तो सिलिकॉन हैंडल्स अवेलेबल होते हैं जो कि मैं अभी रिसेंट की अपनी किसी वीडियो में डाल दूंगा, जहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हैं। क्योंकि रोटी तवा बहुत हेल्दी, हाइजीनिक और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। बस यहाँ पर अगर प्रेस्टीज इसमें एक सिलिकॉन ग्रिप या कोई भी क्लॉथ ग्रिप दे देता ना, जैसे विनोद दे रहा था इस समय, तो विनोद के तवे में मिल जाती है, नहीं तो काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स में जैसे इंडस वैली में भी आपको मिल जाएगी ग्रिप, मगर अलग से चार्जेबल होती है। बट चार्जेस का इश्यूज नहीं है, बट यहाँ पे जो ये हैंडल गर्म हो जाता है ना, वो इशू कभी कर सकता है। और अदरवाइज अगर मैं तवे की बात करता हूँ तो विद हैंडल, अगर इसमें ग्रिपिंग का अच्छा हैंडल या कोई भी अगर आप ऐसी जुगाड़ कर लेते हैं जिसके वजह से हैंडल के ऊपर कोई भी एक सेफ्टी कोई भी चीज़ अगर मिल जाती है, तब ये तवे का कोई कंपैरिजन नहीं है, क्योंकि इसमें आप डोसा भी बना सकते हैं, चिल्ला भी बना सकते हैं और रोटी तो रेगुलर बेसिस में आप बना ही सकते हैं। इसमें कहीं भी आपको रिविट्स विविट्स कुछ भी देखने को नहीं मिलेगी, बिल्कुल प्लेन सरफेस है, क्लीन करना आसान है, पत्थर अत्थर से मांझना नहीं पड़ेगा इसमें, और साथ ही साथ मिलेगा cast iron का काफ़ी अच्छा। वही सिमिलर इसमें गारंटी वारंटी कार्ड मिलता है, यही सिमिलर आपको वारंटी कार्ड मिलेगा लाइफ टाइम की वारंटी के साथ। तो हालांकि ये था दूसरा प्रोडक्ट, और अब इसकी बात कर लेते हैं किस प्राइसिंग में है और उसके बाद आगे की बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं बताऊं, ये आता है gas induction compatible, life time warranty के साथ आता है, हीट रिटेन करके रखता है काफ़ी देर तक, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी दी हुई है। और इसे यहाँ पे इसकी प्राइसिंग दी हुई है, मैन्युफैक्चरिंग और प्राइसिंग सब दी हुई है। 1895 की एमआरपी है इसमें, जैसे कि आपको यहाँ देखने को मिल रही होगी 1895 की इसमें एमआरपी दी हुई है, और ये आपको लगभग 15 से 20% के आसपास में डिस्काउंट मिलेगा। इसको आप चाहें तो ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों परचेज कर सकते हैं, बल्कि रिसेंट में अगर चाहें तो इंतज़ार कर लीजिएगा 2-3 दिन में, तो इसकी एक अनबॉक्सिंग वीडियो भी मैं डाल दूंगा जहाँ पर इसकी प्राइसिंग के बारे में भी बात करूँगा और साथ ही साथ और जितनी डिटेल्स हो सकती हैं और इसकी ग्रिपिंग के बारे में भी मैं कोशिश करूँगा कि आपको कोई ना कोई चीज़ ज़रूर ऐसा लिंक दे दूँ कि जहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हैं। तो अब बताइए कि कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है, क्योंकि यहाँ पे दो प्रोडक्ट्स ये हैं और लास्ट में डोसा तवा मैं अनबॉक्स करूंगा, तो इनमें दोनों में से कौन सा करा जाए। यहाँ पे आपके लिए ग्रिल पैन भी रखा हुआ है और फ्राई पैन भी है। तो अब कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जो अब मेरे को अनबॉक्स करना चाहिए? रोटी तवे के बाद अब कौन सा प्रोडक्ट ऐसा है जो मेरे को अनबॉक्स करना चाहिए? जल्दी जल्दी कमेंट कर दीजिए, जिससे उसको जल्दी से अनबॉक्स करके और डिटेल्स भी आपको मैं बता सकूं, साइज के बारे में, प्राइस के बारे में, क्वालिटी के भी बारे में। हालांकि दो तीन मैं वो देख रहा हूं तो वो फ्राई पैन कह रहे हैं, हालांकि यहाँ पे दो चीजें हैं, एक फ्राई पैन दिया हुआ है, कढ़ाई मैं कर चुका हूं अनबॉक्स, बट अगर कोई डिटेल अगर आपको चाहिए हो तो कढ़ाई आ, मैं कर सकता हूं। कोई भी अगर और डिटेल अगर कढ़ाई के बारे में चाहिए तो कढ़ाई अभी मैं रिसेंट में अनबॉक्स कर चुका हूं और इसके बारे में डिटेल में बात भी कर चुका हूं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं।
चलिए फिर अब मैं अनबॉक्सिंग की बात आती है तो सबसे पहले फिर अनबॉक्स मैं कर लेता हूँ। कढ़ाई के बारे में अगर कोई भी जानकारी चाहिए हो तो आप मेरे को कर सकते हैं। फ्राई पैन के बारे में लोग पूछ रहे हैं तो चलिए फ्राई पैन को अनबॉक्स कर लेते हैं। हालांकि यहाँ से पन्नी हटा देते हैं क्योंकि लाइव सेशन में पन्नी लगा के कोई तुक नहीं बनता है। अभी रिसेंट में कोई भी क्वेश्चन अगर आपको आगे भी मैं रखूंगा तो अगर आप किसी भी प्रोडक्ट का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। तो चलिए फ्राई पैन जल्दी से अनबॉक्स कर लेते हैं इसका। यहाँ पे फ्राई पैन लेकर आ जाते हैं। हालांकि बहुत हैवी यूटेंसिल्स होते हैं ये, और रोटी तवा को इस तरीके से ही रख देते हैं यहाँ पे। चलिए फ्राई पैन को पहले हम अनबॉक्स करेंगे। हालांकि देखिए कितने हैवी प्रोडक्ट्स होते हैं कि नीचे से पैकेजिंग भी कभी-कभी इश्यूज आ सकते हैं इसमें। तो मैं कंपनी को ये बोलूँगा कि बस पैकेजिंग में थोड़ा सा ध्यान दे, प्रोडक्ट्स तो काफ़ी लाजवाब क्वालिटी के देते ही है। तो यहाँ पे Prestige Cast iron देखने को मिलेगा। यहाँ पे प्रेस्टीज का टोल फ्री नंबर है, जिसमें अगर आपके घर में कोई भी प्रोडक्ट हो ऐसा जिसमें आप टोल फ्री नंबर ढूंढ रहे हो तो यहाँ से ये नोट कर सकते हैं, ऑल ओवर इंडिया के लिए होता है। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर इसकी साइज़ की बात करते हैं तो 200 mm का है। 200 mm का मतलब हो गया जैसे कि अगर हम नॉन स्टिक में ग्रेनाइट फिनिशिंग देखते हैं प्रेस्टीज की तो उसमें स्मॉलेस्ट साइज़ जो आता है वो 200 mm होता है। तो अगर आप एक छोटे साइज़ का पैन लेना चाहते हैं cast iron का यूटेंसिल, जैसे कि अभी आप घर में यूज़ नहीं कर रहे हैं बट चाहते हैं ट्राई करना कि cast iron में कुकिंग किस तरीके से होती है, अगर एक स्मॉल ट्राई देना चाहते हैं cast iron को, तो ये एक प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा हो सकता है। क्योंकि इसकी प्राइसिंग की बात मैं सबसे पहले कर लेता हूँ। प्राइसिंग की बात यहाँ पे दी हुई है तेरह सौ अस्सी रुपये की प्राइसिंग है, थर्टीन एटी की प्राइसिंग है। हालांकि पुरानी प्राइसिंग में विद इन थाउजेंड के आसपास में ये अवेलेबल हो सकता था। तो अभी रिसेंट में भी इसकी मैं पूरी प्राइसिंग और हर एक चीज़ के बारे में बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे अनबॉक्स कर लेते हैं सबसे पहले इसको। प्रेस्टीज ने बहुत सारे ये, ये फोम लगा के दिया हुआ है जिसकी वजह से जो प्रोडक्ट है वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट ना करें डिब्बे को। हालांकि मैं कहूँगा कि डिब्बा भी अगर थोड़े से बेहतर क्वालिटी का अगर ये लोग कर देते तो इश्यूज़ नहीं आते। हालांकि ये बहुत प्यारा लग रहा है और मैं आपको बता दूं कि मेरे, मैं इसको काफ़ी हल्के में ले रहा था, मुझे लग रहा था कि ये नॉर्मल सा प्रोडक्ट होगा। मैं आपको बताऊं ये टॉप सेलिंग प्रोडक्ट हो सकता है कि मेरा जो फर्स्ट लुक इसको लेके है वो थोड़ा सा पॉजिटिव है। अगर मैं इसके वज़न की बात करता हूँ हैंडल के साथ तो काफ़ी ज़्यादा ईजिली आप इसको लिफ्ट कर सकते हैं और मुझे वेट भी इसका ज़्यादा नहीं लग रहा है। और अगर इसकी मैं ये प्रेस्टीज का हॉट सेलिंग प्रोडक्ट हो सकता है क्योंकि ये आपके ओटीजी में, ओवन में भी इजीली जा सकता है और ये आप इजीली कोई भी saute या सूखी सब्जी बनाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा टेपर में है, मतलब ये है कि इसका जो डेप्थ दिया हुआ है काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिया हुआ है प्रेस्टीज ने ये प्रोडक्ट। मुझे नहीं लगता, मैं जितना मैं, मेरे को जो चीज़ एक फर्स्ट लुक में समझ में आ रही है तो मैं ये जानता हूँ ये उन लोगों के लिए है जो लोग स्मॉल साइज़ में कभी भी अगर आप जैसे आ, कह सकते हैं कि इसमें कोई भी चीज़ आप कुक कर सकते हैं क्योंकि इतना अच्छी इसमें गहराई दी हुई है। और उसी के साथ साथ यहाँ पे 200 mm में मिलता है, मतलब स्मॉलेस्ट साइज़ में काफ़ी अच्छा पैन है देखने को मिलता है। दोनों साइड से आपको पोरिंग के लिए मिल जाएगा, साथ ही साथ नीचे की तरफ से प्रेस्टीज की वही मार्किंग मिल जाएगी, बैच नंबर मिल जाएगा, cast iron यहाँ पे भी लिखा हुआ है। हैंडल की बात करता हूँ तो हैंडल बहुत ही अच्छी फिनिशिंग में दिया हुआ है और ये पहले से ही प्री सीजन मिलता है आपको, जिसकी वजह से इसमें रस्टिंग नहीं लगती है और अपने से भी सीजन करके रखेंगे तो काफ़ी बेहतर रहेगा। तो ये वाला जो पैन है ये छोटे साइज़ में उन लोगों के लिए है जो कि फर्स्ट ट्राई देना चाहते हैं। और उसी के साथ साथ अगर इसमें आप पैन के या कोई भी चीज़ बनाना चाहें आप इजीली इसमें कुकिंग कर सकते हैं saute वेजिटेबल्स के साथ। और मुझे लगता है ये काफ़ी यूजफुल पैन रहेगा स्मॉलेस्ट साइज़ में। और साइड में आपको देखिए, अगर इसकी फिनिशिंग की बात करता हूँ तो फिनिशिंग एक बार मैं दिखा भी देता हूँ आपको यहाँ पर, ये देखिए। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बताऊं, ये देखने में तो बड़ा सुंदर लग रहा है, बहुत शाइनी फिनिशिंग सा लग रहा है, बट अगर इसमें आप दो मिनट के लिए पानी छोड़ दीजिए और एक घंटे, दो घंटे या चार पाँच घंटे बाद देखें तो वहाँ से रस्टिंग लगने लगेगी। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा क्योंकि cast iron है, कभी भी इसको अपने घर में मंगाते हैं या लेते हैं तो इसको सबसे अच्छी तरीके से वॉश करके फिर गैस स्टोव में चढ़ा के गर्म कर लीजिएगा और उसके बाद इसमें पहले से सीजनिंग करिएगा। अगर इस फ्राई पैन के बारे में कोई भी और डिटेल जानकारी चाहिए हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। मेरे को काफ़ी अच्छा साइज़ लगा और इससे बड़ा साइज़ भी अब रिसेंट में अनबॉक्स करेंगे। तो ये मुझे अच्छा प्रोडक्ट लगा काफ़ी, प्राइसिंग के हिसाब से भी, वज़न के हिसाब से भी, और इसकी कह सकते हैं कि मतलब मुझे कहीं से कमी कोई ऐसी खास दिख नहीं रही है इसमें, और काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है मतलब प्रेस्टीज कंपनी का। अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें इन्होंने दे रखी हैं, जैसे कि पहले की बात ही किया था कि जो भी फ्लेवर आता है एक डिफरेंट ही फ्लेवर रहता है इसमें। और add iron to your food, मतलब इसमें कभी भी आप कुकिंग करेंगे तो आयरन आपके खाने में मिक्स होके आपके बॉडी के हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और केमिकल फ्री रहता है। ये नेचुरल नॉन स्टिक है, ऑब्वियस सी बात है, नॉन स्टिक को रिप्लेस करना है तो cast iron लेना ही पड़ेगा, चाहे आज नहीं चाहे कर लीजिए। तो इस इस यूटेंसिल को अब आप इग्नोर नहीं कर सकते। इंडिया के हर एक किचन में करोड़ों लोग हैं तो करोड़ों लोग इस यूटेंसिल को लेंगे ज़रूर, भले ही कोई ना कोई प्रोडक्ट लीजिए, क्योंकि ये इतना ज़्यादा हेल्दी प्रोडक्ट है, चाहे आप प्रेस्टीज का लीजिए, चाहे इंडस वैली का लीजिए, चाहे हाई काइंड का लीजिए। और अभी रिसेंट में एक और आपके लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि हॉकिंग्स भी अपना cast iron धीरे धीरे करके लॉन्च कर रहा है, तो वो भी एक अच्छा है, इसका कॉम्पिटेटिव ब्रांड है, तो रिसेंट में लॉन्च कर ही करने ही वाला है। तो ये अपडेट मैंने आपको दे दी है। हालांकि अभी रिसेंट में मेरे ख्याल से दस पंद्रह दिन तो हो सकता है लगेगा उसको लॉन्च करने में, तो दस पंद्रह दिन बाद ही उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो देंगे, तब तक हम प्रेस्टीज से काम चलाते हैं। तो यहाँ पे ये प्रेस्टीज का एक और चीज़ है जो आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं, वो है प्रेस्टीज का ग्रिल पैन। यहाँ पे आपको हाइब्रिड देखने को मिलेगा। अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो मेरे को नीचे आप पूछ सकते हैं, क्योंकि इसकी अनबॉक्सिंग के बाद मैं क्वेश्चंस भी लूँगा और उसके बाद इन पूरी cookware में से कोई भी अगर आपको प्रोडक्ट फिर से देखना हो तो उसको भी दिखवाऊंगा। तो यहाँ पे ये जो है आपका, ये है cast iron का ही है, और यहाँ पे जो साइज़ दिया है 250 mm का दिया हुआ, जितना बड़ा रोटी तवा था ना उतना ही बड़ा इसका भी डायामीटर रहेगा। तो चलिए सबसे पहले इसको भी अनबॉक्स कर लेते हैं। और तो अनबॉक्सिंग यहीं से होगी भाई, सिमिलर पैकेजिंग है, उसी तरीके से यहाँ पे टेप वेप लगा हुआ है। इसको ज़रा हम लोग टेप को हटा लेते हैं।
अब कंप्लीट पैकेजिंग तो नहीं निकालूंगा, बट यहाँ पे इसको ज़रूर निकाल। अब ये थोड़ा सा कंपैरेटिवली हैवी है क्योंकि इसका डायमीटर ज़्यादा है, बड़े साइज़ का फ्राई पैन है, तो इसको ज़रा सा सामने ही रख लेंगे। अब यहाँ पे एक बार फ्राई पैन में फोकस कर लेते हैं। कोई भी डाउट्स या कोई भी चीज़ ऐसी रहती है तो मेरे से आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसके ग्रिल पैन को मैं दिखा देता हूँ, इसकी फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे वही वारंटी कार्ड आपको मिल जाता है, इसको ज़रा साइड में रख लेते हैं। अब सबसे पहले फर्स्ट लुक दिखा देते हैं। यहाँ पे डबल साइडेड हैंडल मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है, बड़े साइज़ का पैन है तो दोनों साइड से सपोर्ट ज़रूरी होता है क्योंकि अकेला पैन ही काफ़ी हैवी होता है। और उसके बाद इसमें यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट ग्रिलिंग लाइन्स मिल जाएंगे। ग्रिल ग्रिल लाइन्स जो आप देख रहे हो ना यहाँ पे, ये काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है और बहुत अच्छा, अगर जो लोग नॉनवेज खाते हैं उनको पता होगा कि यहाँ पे ग्रिलिंग लाइंस की वजह से काफ़ी अच्छा टेक्सचर मिलता है और बहुत क्रिस्पीनेस सी मिलती है इसमें। तो यहाँ पे अगर आप क्रिस्पी करना चाहते हैं कोई भी वेजिटेबल या नॉनवेज या वेज में भी, तो आप इजीली कर सकते हैं और ये काफ़ी अच्छा काम करता है आपके। अगर बारबेक्यू में भी इसको यूज़ करना है तो आप बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं पैन को, और कोई भी ग्रेवी की सब्जी आपको बनानी है तो वो भी आप इसमें ईजिली बना सकते हैं। यहाँ पे इसके डायमीटर की बात करते हैं तो दो सौ पचास mm का मिलता है, काफ़ी अच्छे शेप का है। इससे बड़ा फ्राई पैन बेकार होता है क्योंकि इससे बड़ा फ्राई पैन ना आप लिफ्ट अप कर पाएंगे ना आप डोमेस्टिकली यूज़ कर पाएंगे। अब यहाँ पे पहले चीज़ आपको बता दें, यहाँ पे कोई भी प्रेस्टीज की मार्किंग आपको सामने देखने को नहीं मिलेगी, या हैंडल में प्रेस्टीज लिखा हुआ है देखने को मिलेगा। और नीचे की तरफ से आपको ये वाला जो cast iron का हैंडल मिला है काफ़ी अच्छी तरीके से इंटैक्ट यहीं से ही मिलेगा। प्रेस्टीज की वही सिमिलर मार्किंग मिलेगी बैच नंबर के साथ। तो ये वाला पैन उन लोगों के लिए है जो ग्रिल पैन यूज़ करना चाहते हैं मीडियम साइज़ का। तो ये एक हाइब्रिड दिया हुआ है जो कि फ्राई पैन का भी काम करेगा, ग्रिल पैन का भी काम करेगा और काफ़ी अच्छे टेक्सचर में दिया है। तो चलिए इसकी एक बार हम तवे को ज़रा रख लेते हैं सामने और इसको ज़रा इधर रख देते हैं। तो चलिए इसकी एक बार प्राइसिंग को भी जान लेते हैं कि आखिर कितनी जेन्युइन प्राइसिंग में आता है। तो यहाँ पे जो ग्रिल पैन दिया हुआ है ये made in India with pride लिखा हुआ है, जो हम लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। अब यहाँ पे ये तेईस सौ पैंतालीस, two thousand three hundred forty five की यहाँ पे दिया हुआ है। और इसके बारे में जो बात करी जाए तो ये एक जेन्युइन प्राइसिंग मैं कह सकता हूँ, बट इसमें यह है कि अगर कंपनी अच्छा डिस्काउंट देती है तो हमारे और आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग ने जो अभी तक अनबॉक्स कर रखा है, ज़रा एक एक करके इसको सेटल कर लेते हैं। अगर इन सारे प्रोडक्ट्स के आ, के बारे में कोई भी आपको डाउट होता है तो वो यहाँ पे आप हमसे पूछ सकते हैं इस लाइव सेशन में, क्योंकि इसके बाद हम इन प्रोडक्ट्स को वीडियोस में ही लॉन्च कर पाएंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा पॉइंट्स हम नहीं कर सकते क्योंकि थोड़ा सा टाइमिंग वो रहती है। तो यहाँ पे इन प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट को अगर आप चाहते हैं कि इसके बारे में कोई भी क्वेश्चन हो cast iron के बारे में, या कैसे यूज़ करना है, कैसे हम आ, इसको आगे चल के इसको मेंटेन कर सकते हैं, उन सब चीज़ों के बारे में भी, तो आज मैं यहाँ पे लाइव सेशन में आपको पूरी तरीके से गाइड कर दूंगा। और फिर इसके बाद हम इसके आखिरी प्रोडक्ट, इसके डोसा पैन को अनबॉक्स करने वाले हैं, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा उसके बारे में। तो एक एक करके अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। इन यूटेंसिल्स के बारे में कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं।
अगर कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप मेरे से इसमें पूछ सकते हो। फ्राई पैन से रिलेटेड हो, कढ़ाई से रिलेटेड हो। हाँ, इसमें कोई भी कोटिंग हार्मफुल नहीं होती, क्योंकि कंपनी हमेशा आपको अगर कोई चीज़ मेंशन करके दे रही है ना, तो इसका मतलब है इसमें कोई भी हार्मफुल कोटिंग नहीं होती है। इसमें वेजिटेबल ऑयल लगा के इसको बेक कर दिया जाता है और सीजनिंग हर तरीके की होती है। अगर आप लोकल मेड cast iron भी लेते हैं तो उसमें भी कंपनी काफ़ी आजकल बहुत अच्छी सीजनिंग करके देती है। और अभी रिसेंट में काफ़ी कंपनी का सीजनिंग का प्रोसेस अलग अलग है, जो काफ़ी अच्छा चार्ज कर रहे हैं cast iron के लिए, तो वो क्या करते हैं, वो सीजनिंग करने के बाद उसको बेक कर देते हैं अच्छे से, जिसकी वजह से आपको ऑयल जब भी आप इसको टच करें तो ऑयल हाथ में ना लगे, इस वजह से वो बेक कर लेते हैं। हालांकि ये प्रॉपर जो सीजनिंग होती है फर्स्ट या सेकेंड यूज़ में पूरी तरीके से उतर के आपका जो कुकिंग ऑयल होता है वो इसके ऊपर यूज़ होने लगता है। तो इसमें कोई भी ऐसी हार्मफुल कोटिंग नहीं होती है जो आपके हेल्थ के लिए नुकसान करे। और ऑब्वियस सी बात है, cast iron ऐसा यूटेंसिल होता है जिसमें कोई कोटिंग चल भी नहीं पाती है, उसमें रेगुलर बेसिस पे आपको ऑयलिंग करनी ही पड़ती है। तो ये चीज़ के लिए बिल्कुल सेफ रखिए कि कोई भी cast iron आप लेते हैं, एक इनामल कोटिंग cast iron आता है वो अलग चीज़ होती है, बट अदरवाइज यहाँ पे आपको cast iron में कोई भी तरीके की हार्मफुल कोटिंग नहीं मिलती है। और कोई क्वेश्चन हो तो मेरे से आप इस समय पूछ सकते हैं। जल्दी जल्दी क्वेश्चन पूछ लीजिए, कोई भी क्वेश्चन होता है तो पूछ लिया करिए, बिल्कुल उसमें मन में ना रखा गया कि पूछें कि ना पूछें, पूछें कि ना पूछें, तुरंत पूछ लीजिए क्या साइज है, क्या लीटर है, क्या कैपेसिटी है, क्योंकि यहाँ पे आप ही लोग के लिए लाइव सेशन में आते हैं। अगर आप ढंग से पूछ लें कोई क्वेश्चन तो आप ही के लिए बेहतर रहेगा। अगर कैसे यूज़ करना है कोई भी चीज़ अगर पूछ लें, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चंस आते हैं हमारे पास रेगुलर कमेंट में और यहाँ पे आप क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, तो जल्दी जल्दी पूछ लीजिए जितना हो सके। और उसके बाद हम अनबॉक्स करने वाले हैं बहुत जल्द उसका डोसा तवा, तो जल्दी से पूछिए क्वेश्चन, कोई भी ऐसा क्वेश्चन होता है तो आप पूछ सकते हैं। चलिए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है, हालांकि मेरे दिमाग से निकल गया था कि आखिर इन सारे यूटेंसिल का वजन क्या है। तो चलिए एक एक करके इसका वेट भी पहले कर लेते हैं, फिर हम तवे को अनबॉक्स करेंगे। चलिए एक एक करके इसको पहले वेट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ये हटा देते हैं और यहाँ पे वेइंग मशीन सबसे पहले रख लेते हैं, फिर एक एक करके इसका वेट भी मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर कितना वजन है।
ये वेइंग मशीन है, इसमें अप्रॉक्सीमेटली वेट आपका आ जाएगा। मैं एग्जैक्ट वेट तो नहीं कहता हूँ, तो थोड़ा बहुत अगर है तो मैं एक, इसका एक अप्रॉक्सीमेशन वाला वेट आपको बता देता हूँ। यहाँ पे ज़ीरो आ चुका है। तो सबसे पहले हम रोटी तवे को वेट करेंगे। तो यहाँ पे रोटी तवे को अगर वेट किया जाए तो ये कितना आता है मैं देख लेता हूँ। ये one K G seven sixty eight grams है, मतलब ये है कि one K G seven hundred से एट हंड्रेड ग्राम्स के बीच में आएगा। डेढ़ किलो से ज़्यादा भारी तवा है। जनरल अगर नॉर्मल आयरन का तवा लेते हैं तो one K G two hundred grams तक होता है। वन के जी अगर बहुत हैवी भी ले रहे हैं नॉर्मल आयरन का तो वो one K G three hundred gram तक होता है। बट ये one K G seven hundred gram में, मतलब ये एक cast iron का तवा काफ़ी अच्छे वेट में है, क्योंकि अगर ये दो किलो के ऊपर होता तो थोड़ा सा हमारे लिए दिक्कत हो जाती कि हम इसको कैसे यूज़ करें। But one K G seven hundred gram ठीक ठाक है। यहाँ पे मेरा सबसे फेवरेट प्रोडक्ट जो कि मेरे को काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और यूज़ करने में हर आदमी इसको यूज़ कर सकता है, चाहे बड़ी फैमिली हो चाहे स्मॉल फैमिली हो। तो ये देख लेते हैं पैन कितना है। तो जो स्मॉल साइज़ का पैन है वो one K G five hundred and fifty grams का है। आप लोग जान ही रहे हैं, काफ़ी हल्का वज़न का फ्राई पैन दिया हुआ है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और तो one one K G five hundred fifty grams का ये है। इसके बाद बात करते हैं इसका लगभग सबसे हैवी प्रोडक्ट जो है इसका ग्रिल पैन। हालांकि कढ़ाई शायद इससे थोड़ी सी और हैवी होगी। ये ग्रिल पैन जो है ये लगभग ढाई किलो की है, टू के जी फाइव हंड्रेड ग्राम्स का ग्रिल पैन दिया हुआ है। कंपेरेटिवली अगर बाकी ब्रांड्स में जाएं उनके हिसाब से ये थोड़ा सा नॉर्मल और ठीक ठाक हल्का टाइप का है। और हालांकि इसकी प्राइसिंग भी मुझे काफ़ी जेन्युइन लगी ग्रिल पैन की। बट ये है कि अगर स्क्वायर साइज़ का ग्रिल पैन चाहिए तो दो तीन अच्छे ऑप्शंस मैं आगे किसी कंपैरेटिव वीडियो में बता दूंगा। अब ज़रा कढ़ाई को कर लेते हैं वेट। ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है जो कि हर घर में हर कोई यूज़ करना चाहता है। तो कढ़ाई को ज़रा वजन कर लेते हैं, ऑब्वियस सी बात है। कढ़ाई आपकी टू के जी नाइन हंड्रेड ग्राम्स की है। जैसे हम सुपर स्मूथ कढ़ाई का आपने सुना ही होगा, वीडियोस देखी होंगी, तो जो सुपर स्मूथ कढ़ाई आती है इंडस वैली की और भी उसकी, तो उसी के बराबर ही इसका वज़न है। तो वज़न मैं कहूँ तो एक ठीक ठाक सबका वजन है। और अगर आपको आपने वेट में ध्यान दिया होगा तो लगभग टू हंड्रेड नाइन हंड्रेड ग्राम्स ये है, टू के जी फाइव हंड्रेड ग्राम्स ये है, वन के जी फाइव हंड्रेड ग्राम ये है और वन के जी सेवन हंड्रेड ग्राम्स के आसपास ये है। अब इसका एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि ऑब्वियस सी बात है कि कढ़ाई के बाद अगर कोई भी प्रोडक्ट सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो होता है cast iron का डोसा तवा, क्योंकि जितने भी लोग हैं वो परेशान होते हैं कि अच्छा डोसा नहीं बनता है। तो अब मैं ऐसा तवा दिखाने वाला हूँ जिसमें डोसा भी अच्छा बनेगा और एक वो जो बाजार वाला फ्लेवर होता है ना जो आयरन के तवे में मिलता है वो उसी तवे में ही आता है। तो मैं आपको बताऊँ, अगर डोसे का अगर आप एक बहुत परफेक्ट टेस्ट लेना चाहते हैं वो cast iron के डोसे तवे के ही से ही मिल सकता है, अदरवाइज नॉर्मल तवे में वो टेस्ट नहीं आएगा। तो चलिए जल्दी से उस तवे को ले आते हैं, फिर आप लोग के लिए उसको भी अनबॉक्स करते हैं। यहाँ पे एक cast iron का तवा है जो आपको ये ट्रेडिशनल कह सकते हैं, काफ़ी समय से यूज़ होता आ रहा है। पहले से साउथ इंडिया में यूज़ होता था, अब तो ऑल ओवर इंडिया में ये चीज़ यूज़ होती है। तो ये वाला जो cast iron का तवा है ये है।
हाँ, कोई एक पूछ रहा है कि cast iron का प्राइसिंग बहुत हाई है। ये बात आपकी बिल्कुल सही है, क्योंकि cast iron में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा रेंज आपको देखने को मिलती है। जो लोग cast iron को देखते हैं उनको ये लगता है कि यार जैसे मेयर ब्रांड है, विनोद का ब्रांड है और जैसे बर्जनर है, ये सारे ब्रांड्स तीन हज़ार और चार हज़ार के ऊपर के एम आर पी दिए हुए हैं, जिसमें आपको, बट ये चीज़ होती है कि देखिए हर एक सेगमेंट होता है। जैसे कि अगर कुकर भी आते हैं ना तो स्टील की कुकर भी बहुत सारी रेंजेस में होती है। मेरा ये कहना है कि मैं आपको इतने सारे cast iron के प्रोडक्ट्स रेगुलर बेसिस पे दिखाता हूँ, मेरे ख्याल से शायद ही ऐसी कोई कंपनी होगी जो मैंने अभी तक cast iron में अनबॉक्स नहीं करी है। क्योंकि अगर मैं विनोद की बात करता हूँ, they are very similar to Mayer and other brands. तो विनोद एक ऐसा ऑप्शन था जिसमें थर्टी परसेंट हमेशा ऑफ रहता था, तो मेरे को लगा कि नहीं, जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं उनके पास अच्छी प्राइसिंग में, क्योंकि जब थर्टी परसेंट ऑफ है तो ऑब्वियस सी बात है तीन हज़ार नौ सौ वाला प्रोडक्ट आपको अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास में, ट्वेंटी एट हंड्रेड के आसपास में मिल जाएगा, जो कि एक जेन्युइन डिस्काउंट भी है और वो एक अच्छा बेहतर प्रोडक्ट है। तो मैंने कोशिश करी है कि जो भी बेस्ट प्राइसिंग में अच्छे डिस्काउंट में मिलते हैं प्रोडक्ट, तो मेरा उसमें अट्रैक्शन रहता है कि वो इंडिया के कंज्यूमर्स को या इंडियन किचन्स में बेहतर वर्क करेगा। अब यहाँ पे जैसे कि अगर मैं प्रेस्टीज के cast iron की बात करता हूँ तो यहाँ पे जो cast iron के ये वाले प्रोडक्ट्स होते हैं ये एक अलग ही उसमें आते हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, cast iron का प्रोडक्ट तो ले लेंगे बट बाद में अगर उसमें मार्किंग नहीं होती ना, मैंने देखा है काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं जिसमें मार्किंग नहीं होती। यहाँ पे प्रेस्टीज ने हर जगह तीन तीन चार चार जगह प्रेस्टीज की मार्किंग दे रखी है, जिससे प्रेस्टीज यहाँ पे जो लिख के देता है लाइफ टाइम वारंटी, तो प्रेस्टीज ऑल इंडिया इस प्रोडक्ट के लिए आंसरेबल है। अगर आप कोई भी अपना पैसा लगा रहे हैं किसी भी चीज़ में, किसी भी कंपनी में भी अगर आप पैसा लगाते हैं तो आप ये सोचते हैं कम से कम वो कंपनी आपको पहचाने। कभी भी आप उसके सर्विस सेंटर जाएं तो एटलीस्ट वो आंसरेबल हो कि आपके प्रोडक्ट में आखिर क्या, आपसे क्या गलतियां हुई। क्योंकि जब रिसेंट में अगर आप नॉन स्टिक यूज़ करते हैं तो नॉन स्टिक में क्या गलतियां हो रही हैं वो अगर बता दी जाए, वो अगर डिस्क्लोज कर दी जाए तो आपके प्रोडक्ट्स आगे इन फ्यूचर अच्छी तरीके से चलेंगे। तो यहाँ पे प्रोडक्ट्स जो ब्रांडेड प्रोडक्ट्स होते हैं उनके कॉस्टली होने का यही कारण होता है क्योंकि कंपनी काफ़ी सारे अपने प्रोडक्ट्स को काफ़ी ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके ही नहीं निकालती है। प्रेस्टीज ने साल दो साल बाद अगर अपना प्रोडक्ट निकाला है तो ठीक ठाक निकाला है, तो उसकी एक बार देखते हैं कि क्या इनकी वो रहती है। तो मैंने देखा है कि प्रेस्टीज के प्रोडक्ट्स में ऑल इंडिया आपको सर्विस सेंटर्स मिलेंगे, उसका एक टोल फ्री नंबर है जहाँ पे आपको ये प्रोडक्ट लेके आंसरेबल है। लाइफ टाइम वारंटी दे रहे हैं, मतलब कुछ तो अच्छा प्रोडक्ट होगा। हालांकि नॉर्मल तवे भी आप लेंगे तो वो भी हमेशा ही चलते हैं अगर अच्छे से यूज़ किए जाएँ तो। तो जरा सा तवे को हम लोग अनबॉक्स कर लेते हैं और उसके बाद इस तवे की सारी डिटेल बातें करते हैं। अगर तवे के साइज़ के बारे में बात करते हैं तो जो बिगेस्ट साइज़ होता है 300 mm, मतलब 30 सेंटीमीटर 30 सेंटीमीटर का जो तवा होता है, मेरे हिसाब से one of the biggest size है। अगर डोमेस्टिक किचन की बात करते हैं तो उसमें मिलता है। इसमें सारे बेनिफिट्स आपको cast iron के मिलेंगे, आपकी बॉडी में आयरन के कंटेंट भी रहेगा और साथ ही साथ आपका डोसा जो रहेगा वो टेस्टी रहेगा। अगर इस तवे की मैं बात करता हूं तो काफ़ी अच्छे गेज में आता है, काफ़ी अच्छी थिकनेस में है और उसी के साथ साथ काफ़ी प्लेन सरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। नेचुरल प्लेन सरफेस आपको देखने को मिलेगा। साइड में डबल हैंडल मिलेगा, एक तरफ लिखा रहेगा मेड इन इंडिया और यहाँ पे प्रेस्टीज की मार्किंग आपको पीछे की तरफ से भी मिल जाती है। यहाँ पे प्रेस्टीज लिखा हुआ है, बैच नंबर लिखा है cast iron का। तो अगर डायमीटर की बात करते हैं तो यहाँ पे 30 सेंटीमीटर का डायमीटर है। एक ही ऑप्शन आपको इसमें मिलेगा, इससे छोटा तवा इसमें नहीं मिलेगा। छोटे तवे के लिए आपको इसका रोटी तवा लेना पड़ेगा जिसमें मल्टीपर्पज़ आप यूज़ कर सकें। और हालांकि अगर इसको आप बहुत अच्छी तरीके से सीजन करके रखते हैं तो ये नेचुरल नॉन स्टिक का काम करता है। तो एक बार एक कंप्लीट लुक इसका आप देख लीजिए तवे का। ये बैक साइड का लुक है, डबल हैंडल के साथ है, और ये फ्रंट लुक है आपका जो कि आपका डबल हैंडल के साथ ये इस तरीके। यहाँ पे आपको कगर दी हुई है जिससे कभी भी अगर डोसा बैटर होता है वो प्रॉपर्ली फैल जाता है पूरे सरफेस में। अब इसमें स्पैचुला कौन सा यूज़ कर सकते हैं? स्पैचुला आप इसमें वुडन का और स्टील दोनों यूज़ कर सकते हैं। कोई ऐसा रिकमेंडेशन नहीं है कि आप इसमें सिर्फ वुडन ही यूज़ करिए, स्टील ना यूज़ करिए। इवन आप चाहें तो सिलिकॉन भी यूज़ कर सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा अगर आप सिलिकॉन स्पैचुला यूज़ करते हैं तो किसी भी cast iron यूटेंसिल के सरफेस में ज़्यादा देर तक ना रखिएगा, नहीं तो सिलिकॉन भी थोड़ा सा ख़राब हो सकता है। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। अदरवाइज वुडन और स्टील यूज़ करिए, कोई दिक्कत नहीं है, बिंदास यूज़ करिए। ये सारे प्रोडक्ट्स काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और हाइजीनिक हैं। अगर अब कोई फर्दर आपको कोई भी कंप्लेन या कोई भी ऐसी चीज़ होती है इस प्रोडक्ट को लेके तो वो मेरे से जानकारी ले सकते हैं। अब हम एक बार एक और बात कर लेते हैं। तवे के हमने वेट नहीं करके देखा है तो एक बार तवे को भी हम लोग वज़न कर लेते हैं, फिर उसके बाद इसके बारे में डिटेल बात करते हैं। तो ज़रा सा यहाँ से वेइंग मशीन ले आते हैं और तवे को भी एक बार वेट कर लेते हैं, आखिर कितना वज़न है इसका। हालांकि मेरे हिसाब से जितने भी cast iron तवे मैंने वेट करे हैं तो उनमें से वन ऑफ द हैवीएस्ट तवा में से एक ये है, और जितना हैवी होगा उतना अच्छी तरीके से ये यूनिफॉर्म वेट डिस्ट्रीब्यूशन। अगर आप नहीं भी देख पा रहे तो मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा बड़ा तवा है। यहाँ पे ये थ्री के जी सिक्स हंड्रेड मतलब साढ़े तीन किलो का three three K G six hundred and twenty grams का ये तवा है। अब आप सोच रहे होंगे कितना ज़्यादा हैवी तवा ये दे रखा है प्रेस्टीज ने, पर प्रेस्टीज ने ऑब्वियसली बात है इसीलिए दे रखा है कि कहीं से क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। तो यहाँ पे नॉन कॉम्प्रोमाइजिंग क्वालिटी के साथ प्रेस्टीज ने एक अच्छा तवा दे रखा है। हालांकि ये सारे प्रोडक्ट्स आप लोगों के लिए ये सामने ये रहे। और प्राइसिंग की अगर हम बात करते हैं इस डोसे तवे की, तो यहाँ पे है 1760 से 1760 की इसकी प्राइसिंग दी हुई है। एक बार फिर से मैं बता दूं, अगर कोई भी और कोई क्वेश्चंस होते हैं इससे रिलेटेड तो वो आज मेरे से आप यहाँ पे इस समय पूछ सकते हैं। अच्छा, नियर घाटकोपर वेस्ट में कहाँ मिलती है? देखिए मैं आपको बता दूं कि ये सारे प्रोडक्ट्स किसी भी किचन स्टोर में आपको ईजिली अवेलेबल मिलेंगे। बट ये चीज़ है कि अगर आप आ, लेना चाहते हैं तो प्रोडक्ट्स के बाय लिंक्स हर वीडियो में नीचे बाय लिंक्स आपको मिल जाते हैं, तो वहां से आप प्रोडक्ट को ले सकते हैं। ओरिजिनल प्रोडक्ट जहां से मैं ले रहा हूं वहीं से ही भी आप इसको ले सकते हैं, कोई उसमें इश्यू नहीं है, बस इंतज़ार करिएगा। विद इन अ वीक मैं इन सारे जितने भी यूटेंसिल्स हैं उसका एक कलेक्टिव वीडियो भी बना दूंगा, जिसमें एक बहुत पिन पॉइंट आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा जल्द से जल्द इन प्रोडक्ट्स की, जिसकी वजह से आप इसको ईजिली खरीद भी सकते हैं। बस एक काम आपको बहुत ज़रूरी करना है कि आपको Lucknow Locals को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि अपने किचन के लिए अगर रिसेंट में जितनी डील्स आ रही हैं 2022 में जितने भी कंपनीज हैं उनमें जितनी भी डील होती है वो कहीं ना कहीं से खोज के हम निकाल के आप लोग के सामने ले आते हैं, जिससे हमारे जितने भी इंडियन कंज्यूमर्स हैं किचन को इम्प्रूव करना चाहते हैं वो वहीं से वो कर सकें। तो बस यही है, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, अपनी इस फैमिली का हिस्सा बनना चाहते हैं तो ज़रूर Lucknow Locals को सब्सक्राइब करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ इस चैनल को रिकमेंड कर सकते हैं, अपना ही चैनल समझिएगा। और यहाँ पे बस सपोर्ट करने का एक ही तरीका है, नीचे दिए हुए सब्सक्रिप्शन बटन में आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है, वहाँ से कर लीजिएगा। और कोई भी डिटेल, अगर कोई भी जानकारी चाहिए हो तो आज मेरे से अभी भी पूछ सकते हैं, अगर कोई भी ऐसी चीज़ हो, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स होते हैं तो वो हम जनरली रिप्लाई नहीं कर पाते हैं, तो इस वजह से यह इसीलिए लाइव सेशन होता है कि आप रिसेंट में कोई भी चीज़ के बारे में जानकारी चाहिए तो आपको अभी मिल जाएगी। इसमें ऑयल बहुत ज़्यादा लगता है क्या? देखिए मैं आपको बताऊं, cast iron एक ऐसा यूटेंसिल होता है जिसमें ऑयल आपको कुकिंग के टाइम नहीं लगेगा, बट कुकिंग से पहले लगता है। अब जैसे कि तरीका मैं बता देता हूँ कि इस ये जितने भी यूटेंसिल होते हैं इसमें ऑयल स्टार्टिंग में लगता है। अब जैसे कि मैं कढ़ाई के एग्जांपल में बता देता हूँ कि जब भी आप इस कढ़ाई को, जैसे कि cast iron की कोई भी कढ़ाई आप यूज़ कर रहे हैं और आप सीजनिंग कर चुके हैं या कर रहे होंगे, तो मैं आपको बताऊँ कुकिंग से पहले एक ज़रा सा ऑयल डाल के पूरे सर्फेस में गिरा लीजिएगा, पूरे सर्फेस को कवर करके एक्स्ट्रा ऑयल इस तरीके से निकाल लीजिएगा। फिर उतने ऑयल में भी आप ईजिली कुकिंग कर सकते हैं। फिर अपने स्वाद के अनुसार ऑयल डालिएगा कि ज़्यादा ऑयल ना लगे, क्योंकि ये नेचुरल नॉनस्टिक की तरह काम करता है, तो आपको बहुत ज़्यादा ऑयल डालना नहीं पड़ता है। ऑयल की सीजनिंग का मतलब ये हो जाता है एक बहुत ही कम मिनिमम ऑयल, जितना मतलब ऐसा ऑयल कि जिसमें पता ही ना चले, उस टाइप का ऑयल इसके सरफेस में लगाना ज़रूरी होता है। जो कि धीरे धीरे करके क्या होता है ना कि जैसे अगर आपने ऑयल लगा के रख दिया और सुबह तक आप देखोगे ना तो ऑयल बहुत ही कम इसमें दिखेगा। तो ऐसा नहीं है कि इसमें ऑयल बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, इसमें ऑयल कम यूज़ होता है, बट इसके जो यूटेंसिल है उसमें आपको ऑयलिंग करनी पड़ती है, ना कि आपको कुकिंग के टाइम पे बहुत ज़्यादा ऑयल इसमें लगाना पड़ता है। आप सरफेस में लगाइए ऑयल, फिर उसके बाद पानी छिड़क के आप प्रॉपर इसमें डोसा बनाइए, बहुत अच्छा बनता है और बिल्कुल एक ऐसा टेस्ट इसमें आपको मिलेगा ना कि ऑब्वियस सी बात है घर वाले खुश हो जाएंगे। जो प्रॉब्लम आज से बीसों साल तीस साल से लोग देख रहे हैं ना नॉर्थ इंडियंस कि डोसा अच्छा नहीं बनता है, घर में डोसा बार बार ख़राब हो जाता है, वो टेस्ट नहीं आता, बाहर जाना पड़ता है। आप cast iron का तवा यूज़ तो करके देखिए, फिर आपको अपने आप ही एक वो टेस्ट, एक वो क्रिस्पीनेस मिलेगी अगर आप ढंग से बना लेते हैं तो। थोड़ा सा मेहनत लगती है, बट एक बार अगर आप सीख गए ना तो दिक्कत नहीं आनी है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि किसी भी प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी इश्यूज होता है ना तो पूछ लीजिएगा, कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछ लीजिए। चलिए फिर आज की वीडियो सिर्फ यहीं पे ही समाप्त कर देते हैं। थैंक यू सो मच हमारे साथ जुड़ने के लिए इस लाइव सेशन में। एंड बस कोशिश करिएगा कि Lucknow Locals को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपका ये चैनल भी आपके परिवार का हिस्सा बन जाए। Thank you so much, keep supporting us.